हम आपसे मांगने जा रहे हैं हम आपसे मांगने जा रहे हैं।
कौनो बहन चोद अगर पैसा दे तो हम चमड़ी खींच लेबाऊ।
अच्छा।
हम देख ले कि कौन देवे तो पैसा।
अरे इतना यही दबा के दबा के चलते हैं क्या?
नहीं, यहाँ किसी को पैसा लग रहा है कहाँ?
अरे आ, आपसे डरते हैं सब आपसे डरते हैं आपसे डरते हैं सब।
हैं? डरते हैं और अथी करते हैं, चल रहा है वोट मांगे तो फलना।
आपसे दबा के रखे हैं।
इन दोनों की बातचीत आपने सुन ली, आपको अंदाजा लग गया होगा कि दोनों अभी मुखिया नहीं बने, पर चुनाव की घोषणा के बाद दोनों मुखिया का चुनाव लड़ने को तैयार हो गए और इलाके में लोगों को अपने पक्ष में करने के दौरान दोनों भावी प्रत्याशी आमने सामने आ गए हैं और बहस करने लगे। बहस का मुद्दा भी बड़ा अजीब था। महिला प्रत्याशी नीतू देवी के आंगनबाड़ी कार्यक्रम से अलग गांव में बच्चों को पढ़ाने के लिए एक जगह इकट्ठा कर जहां वो पढ़ाती हैं और उसके एवज में सौ रुपये लेती हैं। नीतू देवी के इस कार्यकलाप के खिलाफ पूरे इलाके के लोग लग गए और यह बात दूसरे प्रत्याशी दयानंद पासवान को जैसे ही पता चला कि नीतू देवी पढ़ाई के पैसे लेती है गरीब बच्चों से, तो दयानंद पासवान मौके पर पहुंच गए और पढ़ रहे बच्चों को भगा दिए। इस घटना से नीतू देवी चिढ़ गईं और उन्होंने वहीं पर दयानंद पासवान को जवाब देना शुरू कर दिया। स्थिति बिगड़ती कि उससे पहले किसी ने पुलिस को फोन कर दिया तो मौके पर पुलिस भी पहुंच गई और दोनों प्रत्याशी को समझा बुझाकर मामले को शांत कराया। आपको एक बार फिर से बता दें कि अभी पंचायत चुनाव की अधिसूचना भी जारी नहीं हुई है और पंचायत में संभावित प्रत्याशियों के बीच खींचतान शुरू हो गया है। यह मामला औरंगाबाद के दाऊदनगर प्रखंड के शमशेरनगर पंचायत का है। मामले का वीडियो सामने आने के बाद दोनों प्रत्याशियों के सपोर्टर अब उलझ रहे हैं। लोगों का कहना है कि फ्री में पढ़ाने के नाम पर नीतू देवी द्वारा सौ रुपये हर महीने लिए जाने की सूचना जैसे ही दयानंद पासवान को मिली कि वो मौके पर पहुंचकर बच्चों को भगाते हुए नीतू देवी को आरोपित करना शुरू किया। वीडियो देखने से साफ पता चल रहा है कि सौ रुपए के लिए ही दोनों भावी प्रत्याशियों के बीच में लड़ाई हो रही है। बहरहाल मामले की सच्चाई क्या है ये तो जांच के बाद पता चलेगा, पर पंचायत चुनाव की सरगर्मी bihar में अब तेज हो गई है। khulasa के लिए औरंगाबाद से दीनानाथ मउवार की ये खास रिपोर्ट।